हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 4 अप्रैल 2019 और यह हमारी 119वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, आइकॉन में ऊपर हमने एक क्वेश्चन दिया है, तो वो क्वेश्चन आप सॉल्व जरूर करें। वह प्रीवियस डे का एक क्वेश्चन है जिसको आपको सॉल्व करने से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और आपकी नॉलेज का आपको पता चलेगा, तो आपको ये क्वेश्चन का आंसर जरूर करना है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में आई एफ ए ओ की रिपोर्ट अनुसार कौन सा महाद्वीप भुखमरी से सबसे ज़्यादा पीड़ित है? तो इसका सही ऑप्शन है अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप भुखमरी से सबसे ज़्यादा पीड़ित है। आपको बता दें, हाल ही में एफ ए ओ ने अपनी वार्षिक रिपोर्ट जारी की है जिसके अनुसार 2017 के मुकाबले 2018 में भुखमरी की संख्या में कमी आई है। यमन, कांगो, अफगानिस्तान, सीरिया सबसे ज़्यादा भुखमरी से पीड़ित देश हैं। भुखमरी का मुख्य कारण अस्थिरता, सुरक्षा, सूखा, बाढ़ आदि हैं। दोस्तों, अब बात आई है एफ ए ओ की, तो आपको इसके बारे में बता दें, एफ ए ओ का full form food and agriculture organisation होता है। इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 में की गई थी। हेडक्वार्टर रोम, इटली में है। इसके हेड हैं Jose Graziano da Silva. F A O के जो सदस्य देश हैं वह है एक सौ चौरानवे। तो इतना आपको एफ ए ओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के राष्ट्रपति वोइतोफ्लिका ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो इसका सही ऑप्शन है अल्जीरिया। हाल ही में अल्जीरिया के राष्ट्रपति वोइतोफ्लिका ने अपने पद से इस्तीफा दिया है। ये 20 वर्ष से अल्जीरिया के राष्ट्रपति पद पर थे। लाखों लोग इन्हें हटाने के लिए विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, जिस कारण इन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। दोस्तों, अब बात आई है अल्जीरिया की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मैप में ये जगह अल्जीरिया को दर्शाती है। अल्जीरिया की करेंसी है दीनार, राजधानी है अल्जीरियस और अल्जीरिया के राष्ट्रपति जो कार्यकारी राष्ट्रपति हैं वह हैं एवलेडार वेंसला। दोस्तों, आपको बता दें, अल्जीरिया उत्तरी अफ्रीकी देश है और यह अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। तो दोस्तों, इतना आपको अल्जीरिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस ऐप ने फेक न्यूज़ रोकने टिप लाइन लॉन्च की है? तो इसका सही ऑप्शन है व्हाट्सएप। हाल ही में व्हाट्सएप ने फेक न्यूज़ रोकने के लिए टिप लाइन जारी की है। दोस्तों, आपको बता दें, यूजर्स न्यूज़ के इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। इन्होंने एक नंबर दिया है, वह नंबर है nine six four three triple zero triple eight. आप किसी भी मैसेज को इस पर फॉरवर्ड करके फेक और रियल मैसेज का पता कर सकते हैं।
अब बात आई है व्हाट्सएप की, तो आपको इसके बारे में बता दें दोस्तों, व्हाट्सएप की रिलीज डेट है जनवरी 2009। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएसए में है। इसके फाउंडर हैं जैन कॉम और ब्रेन एक्टन। आपको बता दें व्हाट्सएप के सीईओ हैं क्रिस डैनियल और व्हाट्सएप को अधिग्रहण किया है फेसबुक ने। तो इतना आपको व्हाट्सएप के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कांग्रेस की लोकसभा थीम लॉन्च की गई, वह क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है देश के दिल से दिल्ली तक अब कांग्रेस। ये कांग्रेस की थीम है। आपको बता दें इस थीम को हाल ही में भोपाल में मुख्यमंत्री कमलनाथ जी ने लॉन्च किया है। इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों में लॉन्च किया गया है। दोस्तों अब बात आई है कांग्रेस की, तो आपको इसके बारे में बता दें कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है और कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं राहुल गांधी। तो इतना आपको कांग्रेस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन से हेलीकॉप्टर अमेरिका से खरीदे जाएंगे? तो इसका सही ऑप्शन है Sea Hawk. Sea Hawk helicopter America से खरीदे जाएंगे। भारत यूएसए से करीब 16,000 करोड़ रुपए में 24 सी हॉक हेलीकॉप्टर खरीदेगा। यह हेलीकॉप्टर दुश्मन पनडुब्बी नष्ट कर सकता है और यह समुद्र के और भी ऑपरेशंस कर सकता है। दोस्तों अब बात आई है अमेरिका की, तो आपको मैप में अमेरिका के बारे में बता दें ये जगह है अमेरिका को दर्शाती है। अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। अमेरिका की करेंसी है डॉलर और अमेरिका के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप। तो दोस्तों इतना आपको अमेरिका के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस महिला ने मियामी ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है एशले बार्टी। हाल ही में एशले बार्टी ने मियामी ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीता है। एशले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं और इन्होंने चेक गणराज्य की कैरोलिना को हराकर यह टूर्नामेंट जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईसीसी और किसके बीच समझौता हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है इंटरपोल। हाल ही में आईसीसी और इंटरपोल के बीच समझौता हुआ है। भ्रष्टाचार को रोकने आईसीसी ने इंटरपोल के साथ हाथ मिलाया है। दोस्तों अब बात आई है आईसीसी की, तो आपको इसके बारे में बता दें आईसीसी का full form international cricket council होता है। इसकी स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी। आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है और इसके जो मेंबर देश हैं वह हैं 105। आपको बता दें आईसीसी के सीईओ हाल ही में जो बने हैं वह हैं मनु साहनी। तो दोस्तों इतना आपको आईसीसी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सिंधु महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है दमोह। हाल ही में दमोह में सिंधु महोत्सव आयोजित किया गया है। हाल ही में सिंधी समाज के द्वारा यह महोत्सव आयोजित किया गया है। इसमें कई तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। दोस्तों अब ये दमोह में किया गया है तो आपको दमोह के बारे में बता दें, सागर संभाग का एक जिला है दमोह। पीतल नगरी के नाम से प्रसिद्ध है दमोह। प्रदेश का सबसे बड़ा पशु बाजार दमोह में लगता है। बांदकपुर जहां शिव मंदिर है यह दमोह में ही स्थित है। कुंडेश्वर जो जैन तीर्थ स्थल है यह भी दमोह में ही स्थित है। निदान कुंड और रानी दुर्गावती अभ्यारण्य ये दमोह में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको दमोह के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रदेश में कितने टोल नाकों पर टैक्स लेना बंद किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है तीन नाकों। हाल ही में प्रदेश के तीन नाकों पर टोल टैक्स लेना बंद किया गया है। ये तीन नाके हैं नरवर, चंदूखेड़ी और ढोलाना। इन तीनों जगह अब टैक्स नहीं लगेगा। ये तीनों देवास जिले में स्थित हैं। भोपाल, देवास, उज्जैन मुख्य मार्ग पर ये तीनों टोल नाके थे और अब इन तीनों पर टोल नहीं लगेगा। तो आपको इन तीनों के नाम याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर माह में होने वाली खो खो लीग में कितनी टीमें खेलेंगी? तो इसका सही ऑप्शन है आठ टीमें। अक्टूबर माह में होने वाली खो खो लीग में आठ टीमें खेलेंगी। खो खो अब लीग के तौर पर खेला जाएगा। इसमें इंग्लैंड, भारत, दक्षिण कोरिया, ईरान, बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका के खिलाड़ी इसमें हिस्सा लेंगे और इन आठ फ्रेंचाइजी में इन देशों के खिलाड़ी शामिल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मध्य प्रदेश के किन दो व्यक्तियों ने फोर्ब्स की अंडर थर्टी एशिया की लिस्ट में जगह बनाई है? तो इसका सही ऑप्शन है उमंग श्रीधर और अभिषेक दुबे। इन दोनों ने फोर्ब्स की अंडर थर्टी एशिया की लिस्ट में जगह बनाई है। उमंग श्रीधर दमोह की रहने वाली हैं। उमंग को सामाजिक व्यवसायी के रूप में फोर्ब्स सूची में चुना गया है। ये एक फैशन डिजाइनर हैं। और अभिषेक दुबे ये ग्वालियर के रहने वाले हैं और इन्होंने हंड्रेड गवर्नमेंट स्कूलों को डिजिटल एजुकेशन से जोड़ा है। दोस्तों अब ये फोर्ब्स की अंडर थर्टी लिस्ट क्या है आपको इसके बारे में बता दें। फोर्ब्स हर साल एशिया में अंडर थर्टी नाम लॉन्च करती है, जिसमें उद्योगपति, कलाकार ऐसी दस श्रेणियां शामिल की जाती हैं। आपको बता दें जो भी पार्टिसिपेटर होता है वह तीस साल से कम होता है और मध्य प्रदेश के इन दोनों उमंग श्रीधर और अभिषेक दुबे इन दोनों व्यक्तियों ने इस लिस्ट में शामिल किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेंच राष्ट्रीय उद्यान को कब टाइगर रिजर्व में शामिल किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरासी। उन्नीस सौ तिरासी में पेंच राष्ट्रीय उद्यान को टाइगर रिजर्व में शामिल किया गया था। आपको बता दें पेंच राष्ट्रीय उद्यान दो सौ बानवे दशमलव आठ तीन वर्ग किलोमीटर है। इसकी स्थापना 1975 में की गई थी। सिवनी और छिंदवाड़ा जिले में यह फैला हुआ है। दोस्तों, कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको पेंच राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बता दें। इसका नाम बदलकर इंदिरा प्रियदर्शनी उद्यान किया गया है। इसमें मोगली लैंड को बनाया गया है। यह सतपुड़ा पहाड़ियों में स्थित है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, इसे 2006 और 7 में पर्यटन पुरस्कार के अंतर्गत best maintain tourist friendly national park award भी दिया गया है। तो इतना आपको इस अवार्ड के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर हाजिर होंगे MADHYAPRADESH और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर। दोस्तों, साथ ही आपको बता दें, ऊपर जो क्वेश्चन दिया गया है आइकॉन में, वो भी आपको सॉल्व करना है। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।